हरी ओम दस्तत आज हम धियान की सुरुवात करने से पहले एक छोटा सा टॉपिक है सुख दुख चलिए तो आज हम सुख और दुख क्या है उसके बारे में समझ लेते हैं पहली बात तो यह जो हमारा कई चीज में हम कहते हैं यह सुख आज मुझे मिला यह सुख की मुझे प्राप्ति हुई कभी हम कहते हैं मुझे बहुत दुख है मैं बहुत दुखी हूँ तो सुख दुख क्या है तो इस दुनों बाते हमारे मन के साथ जुड़ी हुई है चाहे सूख हो चाहे दुख हो मन से ही सुखी अब होते हैं या मन से ही अब दुखी होते हैं तो पहली बात तो मन जो है हमारा वो हमेसा विचार करता रहता है अच्छा या बुरा विचार आते रहते हैं क्योंकि मन के पास एकी काम है विचार करना तो विचार के भी दो ही प्रकार या अच्छा होगा या बुरा होगा या ऐसा कह सकते विचार आपको पसंद आएगा या विचार आपको ना पसंद आएगा तो जो आपको विचार पसंद आता है वो आपको अच्छा लगता है बस उसको ही आप सुख कह सकते है और जो आपको पसंद नहीं आता है वोही आपका दुख का कारण बनता है सास्तर के बासा में जो विचार पसंद आए उसको राग कहते है और जो विचार नहीं पसंद आता है उसको दुवेश्बा व्याद धिकार कहते है तिरसकार कहते है हमारे सास्त्र में भी यही बात बताईए जो हमारा बंदन या मोक्ष इस दोनों का कारण अपका मन ही है यहनि हमारा मन जो है वो बंदन में भी डालता है या मोक्ष की प्राप्ति भी वही मन ही करवाता है तो जेसे अभी मैंने बुला मन से ही सूख है और मन से ही दूख है कैसे? एक एक्जाम बलते कर्दे समझ लेते अगर आपको दूद बहुत अच्छा लगता है पीने का तो आपके सामने एक गलास दूद रखा है अगर आपको दूद पसंद है तो आपके लिए वो सुख का कारण बन जाएगा लेकिन किसी को दूद पीना अच्छा नहीं लगता है तो यही दूद दुख का कारण बनेगा तो दूद में न तो सुख है न तो दूख है आप क्या मानते है उसी के साथ सुख दुख जुड़ा हुआ है दूसरे एक जामपर ले लेते हैं जैसे करेली की सबजी करेला जो कड़वा होता है तो किसी को पसंद है तो किसी को ना पसंद है तो करेली की सबजी में या जो करेला है उसमें न तो सुख है न तो दुख है लेकिन अगर आपको पसंद है तो आपके लिए यही सबजी सुख का कारण बनती है और अगर यह सबजी आपको पसंद नहीं है तो यही करेली के सबजी आपके लिए दुख का कारण बनती है मतलब आप मन से क्या मानते है आप क्या समझते है या मन से आपको क्या पसंद है या ना पसंद है तो उसी के साथ सुख दुख जुड़ा हुआ है जैसे एक सिक्के के दो बाजू एक रुप्य का सिक्का है या उसको आप जो किंग वाला भाग वहीं से रजु करो या उल्टा जो हम रानी भी कहते हैं या हेड एटेल कहते हैं कोई भी रूप से उसको वो एक रुप्य का सिक्का ही रहता है जो कुछ चीज आने वाली है वो एक रूपय के बराबर ही आपको चीज मिलेगी कहने का मतलब सिक्का का अरी हेड वाला भाग या टेल वाला भाग दोनों बराबर है जिसे कभी किसी को ये दीन पसंद है तो किसी को रात पसंद है दिन और रात में शुक्समा देखा जाए कोई फरक नहीं है दिन में आपको लगता है कि सूरज है रात को सूरज नहीं है लेकि सूरज ऑपोजिट साइड चला गया है अंदेरा चा गया है अगर हम उसको नेगेटिव पर्सन कहते है या नेगेटिविटी कहते है और दिन को हम पोजिटिविटी कहते है तो दोनों की जरूरते है तो सूख और दुख ये जो मैंने बताया ये मन के साथ जुड़ा हुआ है आप मन्द से क्या मानते है कोई चीज या कोई जो हम वस्तु कहते है उसमें सूख दुख नहीं है वो हमारे मन्द के या मन्द के साथ ही जुड़ा हुआ है अस्तु हरियोम तस्सत हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया है तो उसको लाइक करके अपने ग्रूप में सेर कर लीजिए और आप सबको विननती हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए